Good evening. Hello friends, good evening, welcome back. सबसे पहले मैं शुभकामनाएं देना चाहूंगा रक्षाबंधन की, और एक छोटा सा stilllife में ट्राई करता हूं और उम्मीद करता हूं आपको अच्छा लगेगा और कुछ मैं शेयर करना चाहता हूं, इसलिए हमेशा लाइव आता हूं कि ऐसा शुभ दिन पे अगर थोड़ा सा भी आपको मैं कुछ गाइड कर पाऊँ तो मुझे भी अच्छा लगता है। तो चलिए थोड़ा सा कैमरा करते स्विच और देख लेते आज का कुछ एक stilllife है। यस, कैमरा सेटअप हो चुका है। तो मैं उम्मीद करूंगा कि आपको ये अच्छा लग रहा है। ज़रा ज़रा ज़्यादा ज़्यादा बेसिक बात करेंगे जरूर। Hello, welcome Souvik Dutta. Okay, तो stilllife जो ग्रुप में है उनको ये stilllife मिल चुका और कुछ तो इसमें मेरे डिवाइस अपडेट हो रहा है तो थोड़ा सा टाइम लग रहा है वो रेफरेंस आने में, तब तक मैं फ़ोन पे देख रहा हूँ। ओके, तो मैं थोड़ा सा आ, बताना चाहूँगा कि अब जब भी कभी सीखने की कोशिश करते हैं तो stilllife जो है काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। आप देखेंगे कि इंस्टा पे, फेसबुक पे stilllife का मेरा कंटिन्यू पोस्ट मिलेगा आपको, वो सब क्लासेस के जरिए, और क्लासेस का डिटेल्स आपको मिलेगा मेरे जो भी इंस्टा पे या यूट्यूब में, जहाँ पर भी आप देखते हैं वहाँ पर भी आपको डिटेल्स मिल जाता है। डिटेल्स पूरे क्लासेस की होते हैं वहाँ पे। तो आज मैं एक छोटा सा stilllife सिंगल पॉट है, उसको किस तरह से आप, किस तरह से उसमें आप कलर अप्लाई कर सकते हैं बिना डरे, उस चीज़ को मैं आपको थोड़ा बताना चाहूँगा और मैं आपको शेयर करूँगा, ठीक है। तो thank you जो भी जुड़े हैं मुझसे ऐसे शुभ दिन पर। तो मैं कोशिश करूंगा आपके समय आपको यूज़ हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और बीच बीच में आपके कमेंट्स देखूंगा। Thank you Sharmishtha ji. बीच बीच में आपका कमेंट्स जरूर मैं देखूंगा और आप जो भी सवाल है आप वहाँ पे डालते रहिए, मैं काम स्टार्ट करता हूँ। ओके, तो तो सबसे पहले जो क्या है, आप जो भी काम करना चाहते हैं, stilllife जो है एक सब्जेक्ट, ऐसा सब्जेक्ट है काफ़ी ज़रूरी है हमारे लिए कि उसे सीखना। उससे क्या होता है, आपके जो है डेप्थ जो उसके बारे में सीखते हैं, कलर मिक्सिंग, उसके पोजीशन कहाँ पे है। जब दो तीन मतलब stilllife एक साथ देखने को मिलता है तो ये चीज़ें आप वहाँ पे स्टडी कर सकते हैं, कलर मिक्सिंग सीख सकते हैं। ऐसा नहीं, कभी मत करो ऐसा कि आपका कलर पैलेट तैयार हो गया या बन गया, ऐसा कभी ना करो, क्योंकि कलर पैलेट जो है बनाना नहीं है, वो अपने आप से बनेगा कलर पैलेट। तो इसलिए आपको कलर पैलेट खुद को कभी नहीं बनाना है, ठीक है। आपको हर एक कलर का टेस्ट क्या है उसको आपको ट्राई करना है, है ना। वो कैसा है देखने में, क्या कलर है, उसे आपको जरूर ट्राई करना है। तो यहाँ पे जो भी पॉट है, ऐसा पॉट में क्या होता है अक्सर, क्या होता है उसमें जो बैलेंस है ना वो बहुत ज़्यादा जरूरी है। तो बैलेंस करने के लिए मैं थोड़ा सा ऐसा एक स्ट्रेट लाइन जरूर लगाऊंगा। बहुत सिंपल पॉट है, बट सिंपल पॉट जब भी कब आप एक्सपेरिमेंट करते हो या सीखने की कोशिश करते हो, चीज़ें सिंपल होने से आप उसको ज़्यादा अचीव कर पाएंगे, ठीक है। क्या होता है कि आप देख लेते हैं कि एक आर्टिस्ट ने stilllife किया, उसके अंदर बहुत सारे एलिमेंट्स हैं, आपने भी क्या किया, ऐसा ही कोई कंपोजिशन उठाया और शुरू कर दिया। नहीं, ऐसा नहीं, आपको एक सिंगल पॉट बना के देखना है, क्या एक सिंगल पॉट आप अच्छी तरह बना पा रहे हो, वो बहुत ज़्यादा जरूरी है। ओके, तो मैं धीरे धीरे यहाँ पे बहुत हल्के हाथों से ड्राइंग को करने की कोशिश कर रहा हूँ। आ, हल्के हाथों से पेंसिल लाइंस चलाना इसलिए है कि आपके जो भी उसमें कमी पेशी है आप उसको ठीक से करेक्ट कर सकते हैं। और हमेशा क्या वाटर कलर मीडियम को समझना है, वो कैसे चलता है। तो यहाँ पे आज आपको थोड़ा सा देखने को मिलेगा वो कैसे चलना पसंद करते हैं मीडियम। और इसके अंदर वैरायटीज बहुत है, कलर्स वैरायटीज देखने को मिल रहा है स्पॉट के अंदर, तो जिससे कि थोड़ा मजा आएगा कलर करने के लिए। और जब चैलेंज हो कुछ तब और ज़्यादा मजा आता है।
आप जब भी कहीं पर भी सीखते हो तो आपको क्या करना है, तो लाइट ज़्यादा हो रहा है, थोड़ा व्हाइट पेपर के वजह से थोड़ा सा लाइट ज़्यादा दिखता है, तो मैं बहुत हल्का ड्रॉ कर रहा हूँ, बस हो गया ड्राइंग, इतना ही ड्राइंग रखूंगा और इसे आपको कलर जैसे ही करूंगा आपको ठीक से दिखने लगेगा। तो ये बहुत रफली एक ड्रॉ मैंने किया है। अच्छा, इसके अंदर भी कुछ अगर एक्स्ट्रा लाइंस अगर कुछ ऐसा लग रहा है उसको आपको निकालना है, ठीक है। ये पेपर मैं यूज कर रहा हूँ जो कि सौंदर्य का है, 190 जीएसएम में, और ये आप परचेस कर सकते हैं artikate से। artikate से आप, artikate से आप, जो कि उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। मेरा coupon code आप इस्तेमाल कर सकते हैं, आपको थोड़ा सा डिस्काउंट हो जाएगा उससे। ओके, कुछ इस तरह से सिंपल मैंने ड्रॉ किया है, ठीक है। तो मेरा काम है आपको शेयर करना, थोड़ा सिखाना, जो कुछ मुझे आता है मैं आपको थोड़ा सा बताने की कोशिश करता हूँ। और यहाँ पे थोड़ा सा ऑन हो गया, मुझे देखने को मिल रहा है। ओके, तो ये कोल्ड प्रेस है, सौंदर्य का है, आप artikate से परचेस कर सकते हैं। वन जी वन ए नाइन्टी जी एस एम पतला है बट अच्छी तरह टेपिंग कर सकते हैं, जिससे कि एक मतलब काम जो है हम कलर करते हैं, हमें क्या रिक्वायरमेंट क्या रहता है कि एंड में अच्छा रिजल्ट हो, है ना। तो एंड में अच्छा रिजल्ट होने के लिए हमें अच्छा पेपर चाहिए, तो वो अच्छा पेपर होने से आपको कलर अच्छा रहेगा, ठीक है। ओके, आपके Renu ma'am very nice, good evening. Okay, Priya ji, okay, Shanmuga Priya, okay, good evening sir, good evening, good evening. Okay, ठीक है, गुड, थैंक यू। और कोई सवाल है तो जरूर करते रहिएगा। मेरा ये जो है लैपटॉप, ये सॉरी टैब ओपन हो चुका आखिर में। इसके ऊपर बहुत लोड रहता है, पूरा दिन ऑन रहता है, तो इसलिए ऐसा हैंग कर रहा है। उसकी गलती नहीं है, उसके ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर है, बहुत काम करते हो। ओके, तो चलो अभी थोड़ा सा कलर कैसे करते हैं वही देखना। 190 जीएसएम याद रखना, क्यों मैं बता रहा हूँ 190 जीएसएम में भी कितने सारे वाटर के साथ मैं खेलूंगा, तो वो आपको थोड़ा सा देखना है, ठीक है। देखो जब आप ना डर निकालोगे तब आप पेंटिंग कर पाएंगे, डर निकालना पड़ेगा आपको, तब आप पेंटिंग कर पाएंगे।
गलती तो होता है, वो गलती से ही सीखते हैं। वो क्या होता है कि ये जो हम पेंटिंग करते हैं, कोई भी आर्टिस्ट जब पेंटिंग करते हैं क्या होता है, वो उसमें जो गलती हो जाता है जाने अनजाने में, उसको किस तरह से संभालना है वो ज्यादा जरूरी है इस मीडियम में, इस वाटर कलर मीडियम में। कलर को सिलेक्शन अच्छा होना चाहिए। आजकल डिवाइस अलग-अलग होने के कारण आप डिवाइस के जरिए भी आप अपना अपना मतलब डिफरेंट डिफरेंट टाइप का कलर देखते हैं उसके अंदर, पर उससे कुछ फर्क नहीं पड़ता। जो आप कलर डिवाइस देख रहे हो उसी को ट्राई करो, ठीक है। तो ऐसा कर सकते हैं। यहाँ पे मैं अल्ट्रामरीन लिया, बंटम्बर लिया और एलिजरिन क्रिम्सन लिया। डरना बिल्कुल नहीं है। क्या होगा, ज़्यादा ज़्यादा खराब होगा ना, उससे ज़्यादा नहीं कुछ हो सकता है, उससे ज़्यादा कुछ नहीं हो सकता है। और वाटर कलर को वाटर कलर की तरह ट्रीट करना है, ओके। और वाटर कलर में क्या होता है, आप वाटर कलर नहीं करते, आप जो करते हैं क्या कलर एकदम एक जगह लगाना, धीरे धीरे उसको फिलअप करना, फिलअप करके दूसरा एक बॉक्स में फिलअप करना, वो वाटर कलर नहीं है। वो उससे अच्छा आप एक्रेलिक करिए, वो ठीक है। वाटर कलर ऐसा नहीं, वाटर कलर में फ्लो चाहिए, वाटर कलर में ड्रामा चाहिए, ठीक है। तो वो फ्लो ड्रामा के लिए थोड़ा सा आपको जो है वाटर ज़्यादा इस्तेमाल करना है, जिससे कि ये देखो ये सॉफ्टनेस आ गया है ना कुछ। तो ये क्या है कि आपको देखने में बहुत इजी लग रहा है, आप जब करेंगे बहुत गलतियां होगा, बहुत ज़्यादा हो सकता है वाटर, बहुत कम हो सकता है। ये होने में के लिए आपको बहुत प्रैक्टिस करना पड़ेगा। बट पॉसिबल कैसा है कि एक्सीडेंट से करते करते भी कैसे पेंटिंग हो सकता है, वो शायद आप समझ पाएंगे थोड़ा सा। येलो ऑकर तो इसे एक दिन में आप नहीं समझ सकते। और क्या होता है, आपकी क्या गलतियां होता है, मिस्टेक क्या होता है, उस चीज को भी समझना होता है, जिसके कारण क्या है कि आ, मैं हमेशा कहता हूँ कि मेरे क्लासेस अवेलेबल है, जो जिन्हें चाहिए आप क्लासेस अवेलेबल कर सकते हैं, मतलब अटेंड कर सकते हैं। आ, तो वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो ये जो है येलो ऑकर यूज कर रहा हूँ। इस स्टार्टिंग में मुझे कुछ कलर जो कि उस कलर अभी नहीं देंगे तो वो कलर नहीं मिलेगा मुझे, ऐसा मैं सोच रहा हूँ। और मैं कलर को ऐड ऑन कर रहा हूँ जहां जहां मैं ओवरऑल कलर का फीलिंग मुझे मिल रहा है। ओके।
अल्ट्रामेरिन, एलिजरिन क्रिम्सन, विरिडियन। और इस समय मेरा जो पेपर है तकरीबन जो है आ, क्या बोलते हैं उसको, फोर्टी डिग्री पे है, बर्न्ट अंबर। क्या है ना कि जैसे मैं ये कलर लगा रहा हूँ तो वो कितने गीला है उसको आप ही को समझना पड़ेगा। आप जब काम करते हो कितने गीले में आपको डालना है कलर, वो नीचे कितने आएगा, एक्सीडेंट आप चाह रहे हो कि नहीं चाह रहे हो वो भी देखना है। एक्सीडेंट चाह रहे हो तो कितना एक्सीडेंट चाह रहे हो, ठीक है। आप थोड़ा सा चाहोगे अपने आप से थोड़ा होगा एक्सीडेंट, तो यही है तरीका, मतलब वाटर कलर मीडियम में ये होता ही रहता है। तो उसके ऊपर आप देखो क्या किस तरह से इसे आप काम कर सकते हैं। थोड़ा येलो ऑकर के साथ थोड़ा ग्रीनिश भी है, तो मैं थोड़ा थोड़ा रेफरेंस को फॉलो कर रहा हूँ, उसके उसके जो स्टाइल को मैं कैप्चर करने की कोशिश कर रहा हूँ कि वहाँ पे जो स्टाइल क्रिएट किया है, नेचुरल नेचुरल जो स्टाइल बना के दे रहे हैं हमें, वो उसको मैं कैप्चर करने की कोशिश कर रहा हूँ। उसके उसको करने के लिए वो जो टाइमिंग, वाटर कलर मीडियम के साथ काम करना, तो उसकी जो टाइमिंग क्या है, कौन सा टाइम में मुझे कलर डालना है, ये सब चीज़ नोटिस करना है। और आप भी नोटिस कीजिए कि इसे मैं किस तरह से कर रहा हूँ। आपको क्या करना पड़ेगा, एक ही पॉट को दो चार बार करो, एक बार नहीं, तो जाके आप बहुत कुछ उसके अंदर सीख सकते हैं। आपके इम्प्रूवमेंट के लिए हजारों चीजें करने से इम्प्रूवमेंट होगा ऐसा कुछ नहीं है। एक चीज को परफेक्ट करेंगे तो उसी एक ही चीज से आप हजार गुना आगे निकल जाएंगे, ठीक है। तो ऐसा मैं सोचता हूँ। तो देखो धीरे धीरे मैं कलर ऐड ऑन कर रहा हूँ। इसमें कौन कह रहा है कि एक्सीडेंट नहीं होता, एक्सीडेंट हो रहा है ना, होने दो, क्या जा रहा है उसको होने दो। जिधर कम ज्यादा लाइट होना तो वो भी हो रहा है, होने दो, ठीक है। ये एक्सीडेंट होते होते ही बनाना है इसको, ठीक है। डरना नहीं है, एंड तक डटे रहना, एंड तक जो भी हुआ, रिजल्ट खराब हुआ, कीचड़ हुआ, जो भी हुआ, आपको करना है एंड तक, ठीक है। वो भी ये क्या होता है, स्टूडेंट क्या करता है अक्सर, क्या होता है, जो थोड़ा कलर लगाया, आ हा हा ये खराब हो गया, छोड़ दिया। नहीं नहीं नहीं, नहीं ऐसा नहीं करना। आपको जो भी होगा आप एंड तक रहेंगे उसके साथ।
ठीक है, एंड तक उसके साथ रहेंगे, जिससे जो भी होगा आप उसके उसमें अगर कुछ गलतियाँ भी होंगे तो भी आप सीखेंगे साथ में, ठीक है। तो यहाँ पे मैं बातें करते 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 थोड़ा सा टाइम हुआ, और टाइम हुआ थोड़ा सा स्टेबल हुआ, थोड़ा सा रुका। अल्ट्रामरीन, एलिजरिन, मैं कलर को थोड़ा सा और गाढ़ा करने की कोशिश कर रहा हूँ। Viridian, ultramarine, Payne's grey, Payne's grey नहीं sorry, viridian, alizarin crimson, ultramarine. Payne's grey है, मैं विदाउट पेन्स ग्रे में जितना हो सके डार्क करूँगा। पेन्स ग्रे क्या है कि वो ब्लैक का छोटा भाई है, तो वाटर कलर मीडियम में ब्लैक जैसा कुछ कलर अगर हम डालते हैं ना, वो उसकी सॉफ्टनेस को खा जाएगा, ऐसा मैं सोचता हूँ। हमेशा मैं जो सोचता हूँ वो मैं बताता हूँ, क्योंकि यहाँ पे बहुत आर्टिस्ट है, उनके थिंकिंग, उनके ये डिफरेंट हो सकता है, तो जो मैं सोच रहा हूँ वो आपको बता रहा हूँ। ओके, तो मैं कुछ इस तरह से कलर जो एक स्टेज, जिस स्टेज में वो कलर लगा रहा हूँ उस स्टेज को फॉलो करना, मतलब टाइम, स्टेज मीन्स एक टाइम में जो मैं कलर को अप्लाई कर रहा हूँ उस टाइम को बहुत ज़्यादा जरूरी आपको समझना है। उस टाइम को, वही सबसे ज़्यादा जरूरी है किस टाइम में मैं अप्लाई कर रहा हूँ। मैं बहुत कुछ ऐसा कुछ नहीं कर रहा हूँ, उसके साथ प्ले कर रहा हूँ टाइम के साथ, उसमें से कुछ एक्सीडेंट हो भी रहा है। ओके, ऑरेंज, बंट अंबर, कुछ यहाँ पे ब्राउन सा कुछ कलर देखने को मिला, इंटरेस्टिंग लगा मुझे, तो मैं थोड़ा ऐड करना चाहा। वो गीले गीले में करता तो और ज़्यादा अच्छा था वो, खैर कोई बात नहीं। ये जो ब्राउनी से कलर मुझे दिख रहा है अभी चलेगा जो भी है। ओके, ये ब्राउन जो कलर है ऑरेंज के साथ जो बंट अंबर मैंने लिया, कुछ कुछ इस एरिया में ही है वो कलर। तो यहाँ पे वो जो मूड को कैप्चर करने की मैं कोशिश कर रहा हूँ कुछ इस तरह से। और वाटर कलर मीडियम में जो भी कलर हम बनाते हैं वो एक बार में तैयार नहीं होता, इतना कलर प्रॉब्लम देता है। अच्छा, बातों बातों में मैंने येलो अकर, एलिजरिन क्रिम्सन और थोड़ा सा अल्ट्रामरीन को लिया। तो मैं रेफरेंस को देख रहा हूँ, उसके साथ कोशिश कर रहा हूँ कोई ऐसा कुछ कलर बना पाऊँ, तो उस कोशिश कोशिश में कुछ कलर को मैं तैयार कर रहा हूँ। तो जहाँ तक कुछ किसी को सवाल है तो जरूर डालो, मैं अभी आपके सवाल देख नहीं रहा हूँ, थोड़ी देर में देखूँगा। तो जो भी कुछ क्योंकि यहाँ के क्या अच्छा है क्या गलती है फर्क नहीं पड़ता, आप बस एक्सपेरिमेंट करो। ये जो कला है एक्सपेरिमेंट करना पड़ता है। और हाँ, जरूर आपको सीखने के लिए जहाँ पर भी आप सीखते हो उसमें आपको रिव्यू के जरिए आपके जो है क्या प्रॉब्लम हो रहा है क्या है वो आप सीख पाएंगे आपके रिव्यू के जरिए। तो रिव्यू जरूरी है आपके इम्प्रूवमेंट के लिए। तो यहाँ पे जिस तरह से कलर मर्ज है तो मैंने मर्ज कर दिया है। देखो एक्सीडेंट तो हो रहा है ना, यहाँ पे हो गया एक्सीडेंट, क्या फर्क पड़ता है एक्सीडेंट होने से। एक्सीडेंट होने के बाद भी इस पे इसको ठीक करना है। एक्सीडेंट होके जो बनता है ना, आप बना के नहीं कर सकते, आप जानबूझ के एक्सीडेंट नहीं घटा सकते, उसमें उतना मजा नहीं आएगा जितने ये खुद से एक्सीडेंट होके होता है। ठीक है, तो इसके मतलब क्या है कि वाटर कलर को एक्सीडेंट भी, एक्सीडेंट जिसने करा लिया ना, मतलब उसके अकॉर्डिंग जो हमें चाहिए वो थोड़ा आगे निकल जाएंगे। डरना काहे को है, डरने का नहीं, डराने का है। ओके, तो यहाँ पे थोड़ा ग्रीनिश है तो अल्ट्रामरीन को येलो कलर के साथ मिलाने से वो ग्रीनिश आ चुका है। और उस समय वो गीले पे मैं छोड़ा था, मजा आ रहा था। अभी मुझे ड्राई पसंद नहीं रहता, बट क्या करें, अभी ड्राई हो चुका। तो ऐसे में सवाल आता है जब ड्राई हो जाए तो क्या करना है। जैसे कलर को लगाया, लगाने के बाद आप क्या कर सकते, मर्ज कर सकते हैं, क्योंकि उसको ऐसे ही नहीं छोड़ सकते, वो शार्प हो जाएगा। शार्प होने से फिर वो शार्पनेस नहीं आएगा, जो शार्पनेस हार्ड में नहीं आएगा, वो फ्लो में ही होगा। जो आप वाटर से फ्लो करेंगे उसके अंदर ही वो आएगा। थोड़ा सा येलो कर, यहाँ पे आइसो इंडोलाइन है जो ग्रीन है, वो भी थोड़ा सा मैं लिया।
तो डर को करो बाय बाय, तब आप वाटर कलर कर सकते हैं। और एक छोटा सा ट्रायल करने में क्या जा रहा है, पेपर आपका है, ब्रश आपका है, अल्ट्रामरीन, ये जैसे वो गिले गिले में ही ये, ये वाला पार्ट करता तो मजा आता। अभी ये थोड़ा सा सूख गया है, कोई बात नहीं, जो भी हुआ इसे, इसे हम अभी बैकग्राउंड काम करके, बैकग्राउंड में कलर करने के बाद फिर इस पे थोड़ा सा काम करेंगे। कलर के जरिए कुछ डिजाइन तैयार हो रहा है, उस डिजाइन को मैं हल्का सा रखने की कोशिश कर रहा हूँ। और एक झलक मैं आपके सवाल देख लूंगा, उसके बाद बैकग्राउंड कलर करूंगा। यहाँ पे कुछ ऑरेंज का वो रिफ्लेक्ट कर रहा है, इसलिए मैं थोड़ा डॉट छोड़ा। बहुत कुछ है उसके अंदर, थोड़ा थोड़ा मेंटेन करने से थोड़ा अच्छा लगेगा और वैरायटीज आ जाएगा। वो हर कोई जो है कारण है ये सब, इतने सारे कलर इसके ऊपर आने के लिए कोई वही सारे कारण है, वो, वो कारण को भी यहाँ पे रखना पड़ेगा। ओके, तो मैं एक झलक जरूर आपके कमेंट्स देख लूंगा। ओके, हाँ, ओके, तो एक पारुल जी कह रहे हैं कि सर हम ये स्टेप बाय स्टेप भी कर सकते हैं, जैसे फर्स्ट लेयर सबसे लाइट कलर, फिर सेकंड लेयर में डार्क कलर कर सकते हैं, कर सकते हैं, हर एक चीज कर सकते हैं। ओके, हाँ, गीला कर सकते हैं, आप ड्राई करके गीला कर सकते हैं। हाँ, ओके, शर्मिष्ठा जी कह रहा है sir you are explain it very nicely. Okay, thank you, thank you. Okay, okay, चलो थैंक यू। ओके, जो भी अभी आपके सवाल हो आप डालते रहिए, मैं आपको इसका बैकग्राउंड करके फिर आपके सवाल पे आऊँगा, जो भी देखूँगा। डरना नहीं है, बस ट्राई करो, ठीक है। ओके, तो यहाँ पे मैं मुझे बैकग्राउंड करना है। बैकग्राउंड करते समय थोड़ा सा ये ध्यान रखना है कि ये कितना ड्राई है कि नहीं। अगर ड्राई नहीं है तो इसके ऊपर पूरा कलर आ जाएगा। तो ये जरूरी स्टेज में कि आप थोड़ा सा इसको ड्राई है क्या ये थोड़ा चेक कर लो या उसको ड्राई कर लो। तो मैं यहाँ पे थोड़ी देर ड्राई कर लूंगा। ड्राई करने से क्या होगा, ये जो कलर है पक्का हो जाता है ना थोड़ा। ओके ओके, तो अभी हमें क्या है, बैकग्राउंड क्या हुआ, बैकग्राउंड काफी डार्क है, वो डार्क चाहिए। तो पहले हम जब कलर इस्तेमाल किया था वो क्या लाइट कलर किया था। अभी हम थोड़ा सा पेंस ग्रे ले रहे हैं, बट पेंस ग्रे थोड़ा सा कम से कम रखोगे तो भी ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पे पेंस ग्रे थोड़ा अल्ट्रामरीन लिया, थोड़ा एलिजरिन क्रिम्सन लिया, थोड़ा burnt umber, alizarin crimson, ultramarine, burnt umber. तो ये जो पैलेट वाइट क्यों होता है, उसके अंदर ये जैसे ही मैं ऐसे कर रहा हूँ उसके अंदर कलर दिखता है, ठीक है। तो कलर को समझने के लिए व्हाइट होता है। हाँ, मैं भूल गया, ये फ्लैट ब्रश काफ़ी अच्छा है, मैंने इससे पहले भी रिव्यू कर चुका। तो ये आते ही सोल्ड आउट हो रहा है। ये artikate जो art store, online art store वहाँ पे मिलेगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर सकते हैं। इसका नाम है सिल्वर, सिल्वर ट्वेंटी आप लिखेंगे तो हो जाएगा। थोड़ा सा येलो होकर ऐड किया, ओके, और थोड़ा सा पेंस ग्रे दिया, थोड़ा सा हल्का सा ऑरेंज, थोड़ा सा ऑरेंज। तो मैं बस उस पे उसके अंदर कलर को देखने की कोशिश कर रहा हूँ, और जब तक वो रेफरेंस के अंदर जो कलर में मेरे डिवाइस के अकॉर्डिंग जो दिख रहा है वो लाने की मैं कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है।
ये वाला स्टेज में बहुत गड़बड़ होता है कि क्या होता है, बार बार कलर बनाते हो और कलर अलग अलग हो जाता है, पैचेस आता है, ये सब होता है। तो उसी हिसाब से क्या है कि आपको कलर उसी हिसाब से बनाना है एक साथ, जिससे कि पैचेस ना आए। मोटा मोटा पार्ट मोटे मोटे ब्रश से ढक दो और जो बच जाता है उसे छोटे ब्रश से कर दो। तो वो 190 जीएसएम होने के बावजूद मैं वो सारे ड्रामा कर रहा हूँ जो ऐसे 300 जीएसएम में करता हूँ। क्या होता है कि आपको एक दो चार पेंटिंग में आपको उसको समझना होता है कि पेपर कैसा चल रहा है किस हिसाब से। उसके बाद आप जैसे समझ जाएंगे फिर आप उसके ऊपर कलर और वाटर के साथ आप खेल सकते हैं।
ठीक है, तो इस तरह से हमने कलर को ऐड ऑन किया। और भी कर सकते हैं ऐसा, जब भी आप जितना भी आप डार्क करना कर सकते हैं, उसको बार बार आप गीला कर सकते हैं और डार्क कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे और थोड़ा सा इस पे ड्रामा कैसे हो सकता है वो मैं सोच रहा हूँ। थोड़ा सा alizarin crimson, ultramarine, Payne's grey, orange, burnt umber, और थोड़ा मैं स्केल को बढ़ा देता हूँ तुरंत। अभी गीला है चारों तरफ। क्या है, मान लो कि यहाँ पे पैचेस आया। अभी देखो वही चीज मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि अगर कुछ पार्ट खराब होता है तो क्या कर सकते, कैसे हैंडल कर सकते। मानो यहाँ पे पैचेस आया ना, तो हर जगह कलर घुमा दो तो पैचेस रहेगा ही नहीं कहीं पे, तो पैचेस कैसे दिखेगा। तो ये भी चीज है कि पैचेस को खत्म करने के लिए फिर से मैंने क्या किया, पूरा एरिया को घुमा दिया कलर। थोड़ा मुझे जो स्केल चाहिए वो भी आ गया, और वो पैचेस रहेगा कैसे, चार साफ जगह पैचेस कर दिया। मतलब पैचेस क्या एक टाइम ही है ना, उसकी कलर के एक टाइम है कि उसके बाद वो, वो पेपर में क्या है पैचेस आ जाता है ना। तो पैचेस वाला टाइम में हर जगह लगा दिया तो हर जगह पैचेस आ गया, तो पैचेस ही खत्म हो गया। ओके, इसके ऊपर अभी क्या करना है कि आ, ये तो था कि आपको पता है कि बैकग्राउंड भरना है, इसके बाद इसको साथ इसको कनेक्शन कैसे बनाना है वो देखना है अभी, क्योंकि इसके साथ कनेक्शन नहीं बनाते, ये अलग हो जाता है, आपके सब्जेक्ट अलग हो जाता है, ये चीज होता रहता है। तो मेन जो है उसके साथ जो कनेक्शन बनाना है दोनों, मतलब इस सब्जेक्ट के साथ बैकग्राउंड के साथ रिलेशन तैयार करना है, तो वो कैसे हो सकता है वो उस पर भी थोड़ा सा देखना पड़ेगा। विरिडियन, अल्ट्रामेरिन, एलिजरिन, बर्न्ट अंबर, तो यहाँ पे मैं बैकग्राउंड के साथ साथ थोड़ा थोड़ा कहीं कहीं पे मर्ज कर लिया। ठीक है, थोड़ा सा हल्का सा कलर में अंतर है।
इस तरह से। ये करने के लिए आपको ऐसा लगेगा कि ये तो बैकग्राउंड के साथ मर्ज हो गया, खराब हो गया। ऐसा नहीं, ऐसा ही है रेफरेंस के अंदर, और वही चीज आपको करना है, बैकग्राउंड के साथ मर्ज करना है। बहुत सारे ड्रॉपिंग हो रखा है, उसको मैं कंट्रोल कर लेता हूँ एक दफा। ओके, ये भी जो कलर मैं यूज करूंगा ये बैकग्राउंड के साथ थोड़ा सा टचअप ले लूंगा, जिससे कि ये बैकग्राउंड के साथ मिल जाएगा, मर्ज हो जाएगा। कंट्रोल कैसे कर रहा हूँ, टिश्यू क्या बोलते हैं, स्पॉन्ज है इस कोने में, या तो टिश्यू के जरिए आपके ब्रश के अंदर जो भी कलर को आप कंट्रोल कर सकते हैं, और वो बहुत जरूरी है कंट्रोल करना है। तो ये जो कलर है आपने भी देखा कि एक बार में यहाँ तक ये कलर नहीं आया। ये कलर करने के लिए हमको कई दफा कलर जो है इस्तेमाल करना पड़ा। ये बैकग्राउंड गीला रहते रहते जो मैं कलर लगा रहा हूँ, गीला रहते रहते टच करना, बैकग्राउंड के साथ क्या होगा वो मर्ज होना चाहिए। थोड़ा सा burnt umber orange, okay, yellow ochre, तो ये जो पॉट के अंदर जो कलर में डेवलप हो रहा है वो एक बार में नहीं होगा और ना ही एक बार में आप कर पाएंगे उसको और ना होगा। अल्ट्रामरीन, एलिजन क्रिम्सन, वेरिडियन, अभी क्या पे यहाँ पे ड्राई है ना, तो वो ड्राई में कलर लगा के हम गीला करेंगे। तो पहले कलर लगा देता हूँ जहाँ पे जो कलर डार्क मुझे दिख रहा है, जो भी लगाना चाह रहा हूँ। यहाँ पे थोड़ा सा पेंस ग्रे, थोड़ा ऑरेंज, तो देखो ये डार्क मैंने किया था ना पहले, बट वो वाटर कलर मीडियम में क्या होता है, धीरे धीरे फेड होता है, थोड़ा कलर मर्ज होता है थोड़ा फास्ट वॉश में जो भी है आपको रहता नहीं है वो। तो इसलिए क्या है कि हाँ, बट ऐसा है कि कितना वैल्यू है कलर्स के वो उस हिसाब से आपको यूज करना है। ये अल्टीमेट क्या है कि कंट्रास्ट है जो कि कंपोजिशन में कंपोजिशन की ब्यूटी को एनहांस कर रहे हैं। कुछ कंट्रास्ट ब्यूटी होके रखा है, मतलब ब्यूटी बना रहा है इसको। जहाँ पे ऐसा लग रहा है मर्ज करना कर सकते हैं।
तो ऐसा नहीं कि बाहर नहीं जा रहा, बाहर जाएगा, बट वो उससे कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। वो भी देखो आप, वो कैसे, वही तो सीखना है, वही तो जानना है। अभी भी यहाँ पे बैकग्राउंड से भी ज्यादा डार्क है, है ना। अब बहुत ही ज्यादा रैंडम के साथ कर रहा हूँ, वो आप देख पा रहे हो। और ध्यान क्या रख रहा हूँ, किस तरह से कलर्स में परिवर्तन है, कलर्स के साथ कलर्स के वैल्यूज क्या रहना चाहिए, उस पर फोकस कर रहा हूँ। अगर ये ऑरेंज है तो ऑरेंज कितना है, कहीं पे येलो है तो वो कितना येलो यूज हो रहा है वहां पे। ऑरेंज बंटम्बर, येलो ऑकर के साथ। वो तमाम कलर का जो टेस्ट है वो लेके आने की कोशिश कर रहा हूँ। और इस वीडियो को शायद आपको और भी एक दो बार देखना पड़ेगा, क्योंकि कौन सा टाइम पे क्या हुआ एक बार में आपको शायद समझ में नहीं आएगा।
तो इतना रैंडम, इतना फ्री होके मतलब कर रहा हूँ जिससे कि आपको कॉन्फिडेंस मिले काम करने के लिए कि खराब होने के बाद भी आप उसको कम आउट कर सकते हैं। मैं वो उसकी कोशिश कर रहा हूँ कि आप निराश हो जाते हैं कि मेरा पेंटिंग तो अब खराब हो गया, और ऐसा सिचुएशन क्या मेरे साथ नहीं आया था? ऐसा देखने में लग सकता था, लग रहा था ना कि खराब हो गया ये वो है ना, विकर्स हो गया, कितने वाटर डाला, कैसे संभाल सकता है ऐसा, ये सब सिचुएशन तो आया था। तो मैं शायद समझा पा रहा हूँ आप सभी को। अगर कोई सवाल है तो करो, मैं आपको तुरंत इसके बाद ड्राई करके एक शेडो बनाता हूँ, फिर आपके क्वेश्चन को देखता हूँ। तो आपको क्या करना है, सिंपल सब्जेक्ट को ट्राई करना है, उसके अंदर कलर खेलना है, थोड़ा डरना नहीं है। मैं ऐसा दिखा रहा हूँ तो ऐसे ट्राई करो। आप बोल रहे हो लेयर बाय लेयर करूंगा तो चलेगा, चलने में तो कुछ कुछ ना करो तभी चलेगा। कंफर्ट जोन के बाहर आना पड़ेगा, कंफर्ट जोन से बाहर आएंगे तब तो कुछ आप अचीव कर पाएंगे ना। वही कंफर्टेबल कंफर्ट में आप काम कर रहे हो कि स्टेप बाय स्टेप करूंगा ये वो, वो तो कर ही रहे हो, कुछ ऐसा करके देखो शायद कुछ और हो। अच्छा, यहाँ पे जो भी शेडो गिर रहा है वो क्या है कि गीले पे छोड़ना पड़ेगा। ये थोड़ा सा फिन्स ग्रे, एलिजरिन क्रिम्सन, क्योंकि ये जो शेडो का मतलब आउटलाइन नहीं है रखना चाहता हूँ ज़्यादा सॉफ्ट होने के लिए। तो शेडो के साथ इस पे भी जो कलर और थोड़ा मैं इंक्रीज कर दिया। किसी कारण यहाँ पर भी थोड़ा सा डार्क है।
इसी तरह से आपको और ज़्यादा सीखने के लिए, डिटेल्स में सीखने के लिए Online classes basic water colour से लेकर के एडवांस तक हर एक क्लासेस का डिज़ाइन है, आप सीख सकते हैं। आपके रिव्यू के जरिए आपकी इम्प्रूवमेंट हो सकता है। ड्राइंग क्लास भी है, ऑयल एक्रेलिक सभी चल रहा है क्लासेस। तो यहाँ पे जो है आज जो मैंने आपको थोड़ा शेयर किया वो वाटर कलर को कैसे आपको, कैसे आप उसे हैंडल कर सकते हैं। कितने सारे एक्सीडेंट कराया गया, कितने सारे वाटर ऐड कर किया गया, कितना फ्री होके कलर लगाया और फिर भी ये जाके इस तरह से रिजल्ट आया है ना। तो अगर आपको अच्छा लगा या ऐसे कुछ सवाल है तो जरूर करें। Thank you Swati ji, Renu ma'am, your drawing is good sir, and so painting is coming, thank you so much. Shan Sukhai sir, you are using round brush. ये जो राउंड ब्रश है वो प्रफुल्ल सावंत सर का सिग्नेचर ब्रश है। ओके, तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको अच्छा लगा। और आप अगर क्लासेस ज्वाइन करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑलरेडी दिया हुआ है। आ, हर तरह से क्लास आप, आप अपना पेंटिंग मुझे शेयर करके आप पता कर सकते हैं कि कौन सा क्लास आपके लिए सूटेबल है। और फिर मिलते रहेंगे इसी की तरह, आ, कुछ ना कुछ सब्जेक्ट आपके लिए लेके आऊँगा। तो मैं जस्ट वेट कर रहा हूँ, आपके कुछ और सवाल हो तो जरूर करिए। Okay Rucha ma'am, okay okay welcome, okay great, ठीक है। तो थैंक यू सो मच, ज़्यादा लंबा ना करते हुए क्योंकि वीडियो लंबा होगा। <laughs> ओके, तो thank you so much, tata, और मिलते हैं फिर नेक्स्ट किसी कंपोजिशन के साथ। जरूर इसे ट्राई कर सकते हैं। मैंने ग्रुप में ऑलरेडी इसका जो फोटो मैंने दिया है, मेरा जो व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करने के लिए आप इसी चैनल के इसी, इसी के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा व्हाट्सएप ग्रुप मिलेगा आपको, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। Okay, thank you so much and tata, bye bye.